नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आपका स्वागत है। आज हम पुनः आपके समक्ष प्रस्तुत हैं Hindi की एक कक्षा लेकर। आज हम कक्षा 11 की Hindi की पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग एक के अध्याय नौ का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक एक दीक्षांत भाषण है। यह हमारे आधुनिक युग के एक महत्वपूर्ण गद्यकार हरिशंकर परसाई द्वारा रचित है। इन्हें कलम के जादूगर के रूप में जाना जाता है, माना जाता है। जिस प्रकार के व्यंग्य की बाण इनकी चलती है, वह दूसरा Hindi साहित्य में विरले ही देखने को मिलता है। तो आज हम इन्हीं के द्वारा रचित व्यंग्यात्मक शैली में एक लेख पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है एक दीक्षांत भाषण। तो जैसा कि हम हर बार करते आए हैं, पाठ के प्रारंभ में हम लेखक के बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे, उनके बारे में जानेंगे और उसके पश्चात हम यह भी देखेंगे कि यह जो लेखक हैं, आप आधुनिक काल को जब समझेंगे, जैसा कि हमने पिछले भी कई वीडियोज़ में बात की है कि हमारे Hindi साहित्य के यदि कालक्रम में बांटा जाए तो चार कालक्रमों में रखा गया है। सबसे पहला आदिकाल, फिर उसके पश्चात भक्तिकाल या पूर्व मध्यकाल भी उसे कहा जाता है, फिर रीतिकाल जिसे उत्तर मध्यकाल भी कहा जाता है, दूसरे नाम से जाना जाता है, और फिर उसके पश्चात जिस समय स्वतंत्रता का संघर्ष भारत में धीरे धीरे प्रारंभ होने वाला था, तो 1885 के आसपास से एक नया युग प्रारंभ हुआ जिसे हम आधुनिक युग कहते हैं। चूँकि उसी समय से Hindi साहित्य में गद्य की भूमिका प्रारंभ हुई और यह प्रारंभ करने में जो सबसे बड़ा योगदान जिनका रहा वह भारतेंदु हरिश्चंद्र थे, क्योंकि इसके पहले Hindi साहित्य में पद्य ही पद्य दिखाई देते थे, किंतु गद्य का प्रारंभ वही भारतेंदु युग से माना जाता है। तो गद्य श्रृंखला में जो सबसे प्रभावशाली व्यंग्यात्मक शैली में लेखक हैं उनमें से एक हरिशंकर परसाई हैं। तो आइए आज हम इनके इस नए पाठ को, एक दीक्षांत भाषण जिसका शीर्षक है, इसका हम अध्ययन करते हैं।
यदि लेखक परिचय की बात करें तो इनका नाम हम जान रहे हैं हरिशंकर परसाई है और इनका जन्म 22 अगस्त 1924 को हुआ था। इनके जन्म स्थान की बात यदि करें तो इनका इनके गांव का नाम जमानी था, जो होशंगाबाद ज़िले में है और होशंगाबाद हम सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश का एक ज़िला है। और इनकी निधन की यदि बात हम करें तो 10 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को यह हिंदी साहित्य को और हम सबको एकदम खाली करके चले गए। 10 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को इनका निधन हो गया। यदि इनके शिक्षा की बात करें तो आपने एमए हिंदी से किया, जो नागपुर विश्वविद्यालय नागपुर से किया है इन्होंने। उसके पश्चात डिप्लोमा इन टीचिंग इन्होंने किया। फिर स्पेंस ट्रेनिंग कॉलेज जबलपुर से शिक्षक के रूप में दो वर्षों का प्रशिक्षण भी किया है। यदि वृत्ति की बात करें तो मूलतः यह शिक्षक ही थे, जैसा कि हम देख रहे हैं। खंडवा में आपने अध्यापन कार्य किया, मॉडल हाई स्कूल में आपने पढ़ाने का कार्य किया, जबलपुर में सन तैंतालीस से बावन तक अध्यापन का कार्य किया और सन तिरपन से संतावन तक प्राइवेट स्कूलों में, विभिन्न प्राइवेट स्कूलों में आपने अध्यापन का कार्य किया। किंतु इनकी लेखनी चूँकि पठन पाठन के कारण या अध्यापन के कारण शायद उसमें कम वक्त मिल पाता था, यही कारण है कि संतावन के पश्चात यह स्वतंत्र लेखन में उतर आए। यदि इनके द्वारा संपादित पत्रिकाओं की बात करें तो 1956 से उनसठ तक जबलपुर में ही वसुधा नामक पत्रिका का आपने संपादन किया और इनको जितने सम्मान प्राप्त हुए उन सम्मानों की यदि सूची देखें तो साहित्यिक अवदान के लिए, परसाई जी के साहित्यिक अवदान के लिए जबलपुर विश्वविद्यालय ने आपको डीलिट की मानद उपाधि भी प्रदान की है। फिर साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ बेरासी में इनको प्रदान किया गया और अनेक अन्य ऐसे पुरस्कार जिसके यह बिल्कुल प्राप्त के पूरी तरह से इनकी क्षमता थी, उस प्रकार की पुरस्कार इनको से इनको सम्मानित किया गया। यात्रा यदि इनकी बात करें, ये यात्रा करने के शौकीन थे तो विश्व शांति सम्मेलन में, जब विश्व शांति सम्मेलन हो रहा था उन्नीस सौ बासठ में, तो भारतीय प्रतिनिधि मंडल के एक सदस्य के रूप में इन्होंने सोवियत रूस की यात्रा की। यह एक महत्वपूर्ण तथ्य इनके बारे में है कि उन्नीस सौ बासठ में जो विश्व शांति सम्मेलन हो रहा था सोवियत रूस में, वहाँ भारतीय जो प्रतिनिधि मंडल जा रहा था उसमें से एक सदस्य के रूप में हमारे ये लेखक हरिशंकर परसाई भी गए थे।
यदि इनके कृतियों की बात करें कि इन्होंने कितने प्रकार की रचनाओं को रचा, तो हम देखेंगे कि इनकी सारी कृतियाँ, ज़्यादातर कृतियाँ व्यंग्य और हास्य पर आधारित होती हैं। जैसे हंसते रो हंसते हैं रोते हैं, भूत के पांव पीछे, तब की बात और थी, जैसे उनके दिन फिरे, सदाचार का सदाचार का ताबीज, पगडंडियों का जमाना, वैष्णव की फिसलन, पाखंड का अध्यात्म, सुनो भाई साधो, विकलांग श्रद्धा का दौर, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, निठल्ले की डायरी आदि। संपूर्ण रचनाएं यदि आप पढ़ना चाहते हैं, उसका अध्ययन करना चाहते हैं, तो परसाई रचनावली नाम से छह खंडों में राजकमल प्रकाशन द्वारा यह प्रकाशित है, परसाई रचनावली नाम से। अंग्रेजी, उर्दू, मलयालम, मराठी, बंगला आदि अनेक रचनाएं भाषांतरित हुई हैं, यानी कि इनके द्वारा रचित जो रचनाएं हैं उसको कई भाषाओं में रूपांतरित अनुवादित किया गया है। थोड़ा सा मैं चर्चा यह करना चाहता हूँ कि हास्य और व्यंग्य, इन दोनों के बीच एक आंशिक अंतर है। हास्य में महत्वपूर्ण कोई विषय वस्तु हो यह आवश्यक नहीं, लेकिन व्यंग्य जब होता है तो किसी व्यक्ति पर, किसी वस्तु पर या किसी स्थिति पर, जैसे राजनीति पर व्यंग्य, तो उसमें कुछ विशेष ऐसी सूचनाएं, कुछ ऐसे संदेश छिपे होते हैं जो लेखक के अपने मन के होते हैं। तो व्यंग्य बहुत ही बेहतरीन माना जाता है हास्य के वनिस्बत। आगे देखते हैं, स्वातंत्र्योत्तर भारत के अप्रतिम व्यंग्य शिल्पी, कथाकार और पत्रकार हरिशंकर परसाई मूलतः व्यंग्यकार हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात यदि व्यंग्यकार की बात हम करें, लेखक की बात करें, तो उसमें यह अग्रगण्य है, यानी इनकी व्यंग्य की जो धार है बहुत पैनी है। कथा और पत्रकारिता सर्वत्र सभी जगहों पर इनकी क्षमता एक समान देखने को मिली है। वे अपनी विलक्षण व्यंग्य प्रतिभा और गहरी और व्यापक रूप से प्रतिबद्ध रचना दृष्टि, सजग सोद्देश्य रचना धर्मिता आदि लेखकीय गुणों के कारण आज़ादी के बाद के भारत के प्रमुख लेखक हैं। यानी कि इनकी व्यंग्य की जो प्रतिभा थी उसमें गहरी व्यापकता थी, यानी ऐसा नहीं कि किसी एक बिंदु पर आकर सिमट जाए, बहुत गहराई से अलग अलग विषय वस्तु को लेकर और अपने व्यंग्य के बाण इन्होंने बहुत गहराई से चलाए और इसमें अपनी रचना धर्मिता की विविधताओं को इन्होंने इस रूप में रखा कि आम पाठक को यह कोई भी कोई भी क्षेत्र इनसे अछूता नहीं रहा और आम पाठक इनके लिखे हुए लेख हों या कथा हो या कहानी हो, इन सभी चीज़ों में अपने आप को बंधा हुआ पाता है और व्यंग्यात्मक शैली होने के कारण आम पाठक के मन में भी वह रच बस जाता है। साहित्य की समाजनिष्ठा और उद्देश्य परकता के साथ ही जनप्रियता के कारण भी प्रायः प्रबुद्ध प्रबुद्ध लोगों के द्वारा उनकी तुलना प्रेमचंद से की जाती रही है। यानी यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि एक लेखक की तुलना, यदि Hindi साहित्य की हम बात करते हैं तो यदि एक कवि की तुलना तुलसीदास से कर दी जाए तो उस कवि के लिए इससे बड़ा पुरस्कार और कोई नहीं हो सकता। यानी यदि पद्य की बात हम करें तो, क्योंकि Hindi साहित्य में सबसे बड़े कवि माने गए हैं तुलसीदास। उसी प्रकार से यदि गद्य की बात करें तो गद्य में प्रेमचंद का नाम उसी स्थान पर है जिस स्थान पर पद्य में तुलसीदास का है। तो गद्य में यदि प्रेमचंद से किन्हीं की तुलना की जाए तो यह अपने आप में अद्भुत बात है और उस लेखक के लिए किसी बहुत बड़े सम्मान से कम नहीं है। और Hindi साहित्य जगत में परसाई जी को प्रेमचंद के बराबर में तो नहीं, लेकिन उनके बराबर का ही और उनसे मिलता जुलता एक लेखक माना जाता रहा है। उनकी क्षमता को इस प्रकार से बताई गई है। साहित्य की समाजनिष्ठा, यानी कि साहित्य में हम सभी जानते हैं कि साहित्य समाज का दर्पण होता है। साहित्य में वही लिखा जाता है जो समाज में होता है। तो एक लेखक का यह कर्तव्य होता है कि समाज में जो कुछ घटित हो रहा हो उसको सा, उसको साहित्य के सहारे लोगों के सामने लाए। तो यह इनकी एक प्रमुख विशेषता थी। महत लोक उद्देश्यों के साथ सक्रिय होने वाली बहुमुखी व्यंग्य दृष्टि के कारण कबीर से भी इनकी तुलना की जाती रही है। यानी ये बड़ी अजीब बात है कि एक ही लेखक एक तरफ उनको गद्य के एक महान गद्यकार प्रेमचंद से उनकी तुलना की जा रही है, और जैसा कि मैंने अभी कहा कि तुलसीदास पद्य में तो वह सगुण भक्ति धारा के सबसे बड़े कवि हैं और निर्गुण भक्ति धारा के सबसे बड़े कवि कबीर हैं। तो इनकी जो तुलना है यह दोनों से की जाती रही है, प्रेमचंद से भी और कबीर से भी। तो ये एक लेखक के लिए अपने आप में दुगना उत्साह और तारीफ़ की बात है कि उनकी तुलना एक तरफ प्रेमचंद से की जा रही हो और दूसरी ओर कबीर से की जा रही हो। और कबीर से तुलना करने के पीछे एक जो महत्वपूर्ण उद्देश्य है आम लेखकों का या आम पाठकों का, उसके पीछे कारण है कि कबीर की जो दृष्टि थी आम जीवन को लेकर, आम जीवन को लेकर कबीर को, कबीर की जो दृष्टि थी वही दृष्टि कहीं ना कहीं हरिशंकर परसाई की भी थी कि इस समाज में चारों तरफ फैले हुए अंधविश्वास, दुर्गुणों को जिस प्रकार से एकदम मुक्त हस्त रूप में लगातार कबीर उस पर अपनी वाणी का की धार चलाते रहते थे, उसी प्रकार हरिशंकर परसाई हमारे समाज में, आधुनिक युग में समाज में फैले अंधविश्वासों को, कुरीतियों पर पूरी तरह से व्यंग्य बाण चलाते दिखाई देते हैं। यही कारण है कि कबीर से भी इनकी तुलना उसी प्रकार की जाती है जैसे प्रेमचंद से। नागार्जुन और परसाई दोनों को आधुनिक कबीर कहा जाता है। यानी परसाई के ही समकालीन एक दूसरे लेखक हैं जिन्हें हम बाबा के नाम से जानते हैं, बाबा नागार्जुन, Bihar के एक प्रसिद्ध कवि। आपने उनकी कविता भी पढ़ी होगी, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास। तो ये ये कविता नागार्जुन की बड़ी प्रसिद्ध कविता है। तो नागार्जुन और परसाई, इन दोनों को आधुनिक कबीर कहा जाता है। यानी जो कबीर की पैनी दृष्टि भक्ति काल में उस समय कबीर के पास थी, जिन्होंने मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर, इन सभी पर अपने व्यंग्य के बाण चलाए और उन सबों को कहा कि केवल प्रेम ही एक मार्ग है, ये सारे मार्ग गलत हैं। तो उसी प्रकार से समाज में फैले हुए अंधविश्वास और कुरीतियों के खिलाफ आधुनिक युग में दो लेखकों ने अपनी कलम चलाई, उसमें एक हरिशंकर परसाई थे और दूसरे बाबा नागार्जुन थे। तो इन दोनों को आधुनिक कबीर की संज्ञा दी गई है उस समय के वर्तमान लेखकों के द्वारा और पाठकों के द्वारा। स्वयं नागार्जुन की परसाई पर लिखी गई कविता परसाई के व्यंग्यकार व्यक्तित्व पर एक दुर्लभ और समग्र टिप्पणी है। हरिशंकर परसाई ने उत्तर शती के उत्तरोत्तर जन विरोधी होते जाते पाखंडपूर्ण सत्ताधारी राजनीतिक चरित्र को अपने आक्रामक व्यंग का निशाना खास तौर से बनाया। यानी जब भारत आज़ाद हुआ और आज़ादी के पश्चात जब यहाँ राजनीतिक हलचल शुरू हुई तो उस वक्त कई प्रकार की ऐसे के ऐसे घटनाक्रम हुए जो लेखक की दृष्टि से गुजरते चले गए। और यही कारण रहा कि हरिशंकर परसाई की लेखकी जब चली, लेखनी जब चली, तो उन्होंने भारतीय राजनीति में जो उस प्रकार के दुर्गुण फैले हुए थे उस पर पूरी तरह से अपनी लेखनी उन्होंने चलाई और इनकी पैनी दृष्टि उस जगह पर पूरी तरह से पड़ी। खासकर जब इस पाठ को हम पढ़ेंगे आज दीक्षांत भाषण को, तो उसमें यही हम देखेंगे कि राजनीतिक चरित्र में किस प्रकार से एक व्यक्ति उसमें घुसा हुआ है, बैठा हुआ है और उसकी क्या दृष्टि है। वह एक राजनेता की दृष्टि से इस पूरे पाठ को हम आज पढ़ेंगे और देखेंगे कि परसाई जी का व्यंग बाण जो है किस प्रकार से चलता है।
नौकरशाही, सामंती मनोवृत्ति आदि विविध क्षेत्रों के साथ ही अंधविश्वास, कुरीति, जाति व्यवस्था, अकर्मण्यता, अशिक्षा आदि नाना प्रकार के उन कुसंस्कारों पर भी विचलित करने वाले तीव्र व्यंग प्रहार किए हैं, जो हमारे सामाजिक जीवन में अवरोध बनकर अभी भी जमे हुए हैं। जैसे अंधविश्वास, कुरीति, जाति व्यवस्था, अकर्मण्यता यानी कि काम न करने की क्षमता या मन, अशिक्षा, ऐसे कई कुसंस्कार हैं जो हमारे समाज में भी फैले हुए हैं और इन सभी विषय वस्तुओं पर इन्होंने तीखा व्यंग किया है। और ये सारे जो अंधविश्वास हो या कुरीति हो या शिक्षा से संबंधित कोई बात हो, ये सारी कुरीतियाँ हमारे समाज में कहीं ना कहीं अवरोध बनकर खड़ी हुई है। हमारे समाज के विकास के क्रम में अगर कोई अवरोध है तो वह शिक्षा है, अंधविश्वास है, ये सारी चीज़ें हैं। अगर ये सारे अवरोध समाप्त हो जाएंगे तो समाज उत्तरोत्तर वृद्धि की दृष्टिकोण वृद्धि की दशा में आगे बढ़ेगा। तो इन्हीं अंधविश्वासों पर और इन्हीं अवरोधों पर इन्होंने अपने व्यंग्य के तीर चलाए हैं लगातार। परसाई महज प्रवृत्तियों पर अमूर्त रूप में निशाना नहीं साधते, वे उन प्रवृत्तियों के संवाहक समाज और व्यवस्था के उन ठोस चरित्रों को भी बेपर्दा करते हुए सामने लाते हैं, कुछ इस तरह कि उन्हें पहचानना कठिन नहीं रह जाता। ये बड़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ लिखी हुई है कि केवल उस विषय वस्तु पर ही यह अपनी लेखनी या अपनी बात नहीं कहते, अपितु उस कुरीति को जो प्रश्रय दे रहे हैं, जो समाज प्रश्रय दे रहा है या समाज के कुछ प्रबुद्ध लोग हैं जो प्रश्रय दे रहे हैं, चाहे वो अंधविश्वास हो या अशिक्षा हो। जैसे अंधविश्वास में किसी खास समुदाय की ओर निशाना है, तो यह केवल उस विषय वस्तु पर ही प्रकाश नहीं डालते हैं, बल्कि उस विषय वस्तु को जो पोषित करने वाले लोग हैं, समाज है, उस समाज पर भी वह तीखा प्रहार करते हैं। और वह कहते हैं कि जो लोग भी उसको संपुष्ट करने में लगे हुए हैं वह भी इनकी लेखनी से बच नहीं सकते हैं। कहना न होगा कि हमारे इर्द गिर्द के सुपरिचित यथार्थ सामाजिक जीवन जगत से उठाए गए ये चरित्र एक नई रोशनी में पहचान में आ जाते हैं। इनकी सामाजिक राजनीतिक कहें सार्वजनिक भूमिका वास्तविक रूप में उघड़ कर सामने आ जाती है। हरिशंकर परसाई के पास एक गहरी ऐतिहासिक अंतर्दृष्टि, वैज्ञानिक विवेक, उत्कट यथार्थ बोध और मानवीय संवेदना थी। फिर से इसे पढ़ते हैं। इनके पास एक ऐतिहासिक अंतर्दृष्टि, यानी अंतर्दृष्टि ऐसी जो इतिहास को भी देखे और वर्तमान को भी देखे, और वैज्ञानिक विवेक यानी विवेक ऐसा जो वैज्ञानिक यानी कि किसी चीज़ को केवल मान लेने पर विश्वास न करे बल्कि उसे तर्क पर तौले और उसके बाद उसे सही साबित करे। तो वैज्ञानिक विवेक भी था। उत्कट यानी बहुत बेहतरीन यथार्थ बोध यानी सच्चाई को पहचानने की ताकत, और मानवीय संवेदना यानी मनुष्यों के साथ जो संवेदना होती है वो भी इनके साथ थी, जिसके सहारे वे अपने व्यंग्यास्त्रों द्वारा सिर्फ बाहरी ही नहीं भीतरी लड़ाई भी लड़ते रहे। धर्म, संस्कृति, समाज, राजनीति आदि उनको बाहरी लड़, उनके बाहरी लड़ाई के क्षेत्र थे। तो युगों से जमे हुए रुंधे संस्कार, अंधविश्वास, पिछड़ी सोच और मानसिकता ये भीतरी क्षेत्र थे। यहाँ दो क्षेत्र की बात की जा रही है। बाहरी क्षेत्र की यदि हम बात करें तो उसमें धर्म, संस्कृति, समाज, राजनीति ये इनकी लड़ाई के बाहरी क्षेत्र थे, यानी बाहर ये सारी चीज़ें पनपी हुई थी जिससे इनको लड़ना था और जिन पर इनको व्यंग्य करना था या लिखना था। और यदि भीतरी क्षेत्र की बात करें तो भीतरी क्षेत्र में इनके ऐसे संस्कार जिन्हें लोग जकड़े हुए थे, फिर ऐसे अंधविश्वास जिनसे समाज गुथा हुआ था, फिर पिछड़ी सोच उनसे, और मानसिकता, ऐसी मानसिकता जो आगे बढ़ने में अवरोध बनकर उत्पन्न उपस्थित होती है। तो ये बाहरी और भीतरी क्षेत्र दोनों के द्वंद्व से निकलकर इन्होंने अपनी अपनी हमेशा समय समय पर अपनी लेखनी चला चलाते रहे हैं। यहाँ संकलित रचना परसाई रचनावली खंड चार से ली गई है, जो जिसका हम आज अध्ययन करने वाले हैं। तो ये परसाई रचनावली, जैसा कि मैंने कहा कि राजकमल प्रकाशन के द्वारा छह खंडों में यह प्रकाशित है, तो उसी के खंड चार से ली गई है यह। और राजनीतिक नेताओं पर तथा उनके बहाने उस राजनीति पर चौतरफा व्यंग कर रही है जो शिक्षा संस्कृति के साथ ही जीवन जगत के सभी व्यवहार क्षेत्रों को अपना चारागाह समझती है। तो अभी बातचीत के क्रम में मैं आपसे कह रहा था कि इनके जो व्यंग का विषय है वह समाज का अलग अलग हिस्सा है। जैसे बाहरी क्षेत्र की हम बात कर रहे थे तो उसी में राजनीति एक ऐसी विषय वस्तु है जिस पर इनकी लेखनी बराबर चलती रही है।
और राजनीति को विषय वस्तु बनाकर केवल राजनीति पर यह व्यंग्यबाण नहीं चलाते हैं, अपितु यह उन राजनेताओं पर भी उसी प्रकार से मुक्तहस्त बोलते हैं और उनकी राज राजनेताओं के द्वारा किए गए कार्य से शिक्षा पर जो दुष्प्रभाव पड़ रहा है उसी को दिखाता हुआ यह पाठ हमारे सामने प्रस्तुत है। आइए उसके पहले हम उनके समकालीन, जिन्हें आधुनिक कबीर कहा जाता है, दो लोगों को, एक तो स्वयं जिनकी हम रचना आज पढ़ने वाले हैं परसाई जी की, उनको कहा जाता है, और दूसरे जो इनके समकालीन थे नागार्जुन, उनको भी आधुनिक कबीर कहा जाता है। तो नागार्जुन के शब्दों में परसाई क्या हैं वो हम देखते हैं, उन्हीं की जुबानी, उन्हीं की पंक्ति कुछ है, उसको हम पढ़ते हैं। इसका शीर्षक है परसाई के व्यंग्यबाण। छूटने लगे अविरल गति से जब परसाई के व्यंग्यबाण, सरपट भागे तब धर्म ध्वजी, यानी ऐसे लोग जो धर्म की ध्वजा को लेकर खड़े हैं, सरपट भागे तब धर्म ध्वजी, दुष्टों के कंपित हुए प्राण, धृतराष्ट्र दुखी होंगे नकली, भीमों का होगा अकल्याण। धृतराष्ट्र दुखी होंगे नकली, भीमों का होगा अकल्याण, सदियों तक कुंद नहीं होंगे गुरु परसाई के वचनवाण। बहुजनहित व्रत की आंचों में यह शिल्प पगा ये तीर ढले। बहुजनहित व्रत की आंचों में, यानी कि आम जनता के हित जो यह लिखा गया है उसकी चर्चा कर रहे हैं कि बहुजनहित व्रत की आंचों में यह शिल्प पगा ये तीर ढले, परसाई वाली पीढ़ी के युग जीत चले प्रणवीर चले। रवि की प्रतिमा को नमस्कार, शनि की प्रतिमा को नमस्कार, वक्रोक्त विशारद महासिद्ध। अब ये शब्द आया है वक्रोक्ति, यानी कि किसी बात को, किसी उक्ति को वक्र यानी टेढ़े ढंग से कहने की क्षमता, ये तो परसाई जी के पास थी ही। तो लिखते हैं कि रवि की प्रतिमा को नमस्कार, शनि की प्रतिमा को नमस्कार, वक्रोक्ति विशारद महासिद्ध, हरि की प्रतिमा को नमस्कार, हरि की प्रतिमा को नमस्कार। यह नागार्जुन द्वारा परसाई जी के प्रति एक लिखा लिखी हुई कविता है जो परसाई जी के व्यक्तित्व को दर्शाती है कि इनके जो व्यंग्य बाण हैं वह केवल इस युग के लिए नहीं है, यह किसी युग में कुंद नहीं होंगे। कुंद होने का मतलब है कि वह, जिसको हम ग्रामीण भाषा में कहते हैं भोथर हो जाना, यानी कि शार्प है कोई चीज़ और वो घिस जाना। तो इनके जो व्यंग्य बाण हैं वह किसी भी काल में नहीं घिसेंगे, जो जैसे पैने आज हैं वैसे ही पैने आगे भी रहेंगे। ये सारी चीज़ें नागार्जुन के द्वारा रचित हैं। तो आज हम इस कक्षा में केवल लेखक के बारे में एक जानकारी प्राप्त कर पाए हैं और हमने एक नागार्जुन के द्वारा रचित एक कविता को पढ़ा। तो अगली कक्षा में हम इस पूरे पाठ को पढ़ेंगे और समझेंगे और देखेंगे कि व्यंग्य की कैसी विषय वस्तु होती है और उस पर कैसे परसाई जी ने अपनी उत्कट प्रतिभा को दिखाया है। फिर अगली कक्षा में आपसे पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।